One Piece के latest chapter के अंदर हमको finally Elbop के main villain से introduce करा गया है जो कि मेरे हिसाब से और कोई नी बलकी Loki होने वाला है जब हमको One Piece के अंदर Prince Loki को introduce करा गया था उस time पे सभी को लगा था कि Loki जो है वो Luffy के villain वाली category के अंदर नहीं आएगा क्योंकि भाई starting में जो हमको उसका shadow वाला design देखने को मिला था वो तो बिल्कुल एक comedy वाले character की तरह था ये बात तब किये जब Loki ने Lola को propose करा था और उसने उसको reject कर दिया था और अभी latest chapter के ending में हमको Loki का जो design देखने को मिला है जिसको देखने के बाद में तो ऐसा लग रहा है कि भाई Loki जो है वो one piece के one of the best villain में से एक होने वाला है क्योंकि यहाँ पर पहली बात तो उसका design है और दुसरी बात है उसकी backstory यहाँ पर हमको chapter के अंदर पता चला है कि Loki ने अपने father का legendary devil fruit पाने के लिए अपने खुद के father को मार दिया था जबकि उसके father के पास में devil fruit की powers थी और Loki ने बस अपने strength का use करके उसके father को हरा दिया यह बात यहाँ पर आपको सुनने को तो easy लगरी होगी कि भाई एक giant दुसरी giant को तो हराए सकता है लेकिन भाई normal giant और एक giant जिसके पास में devil fruit है वो भी legendary वाला उन दोनों के strength की अंदर बहुत ज़्यदा difference हो जाता है फिर भी Loki ने पता निकेसे अपने father को हरा दिया उसके power का अंदादा आप ऐसी लगा सकते हो कि भाई giant की army को one piece की अंदर one of the strongest army माना जाता है फिर भी यहाँ पर एलबाप की उपर बस Loki को रोकने के लिए फुरी पुरी giant की army लग रही है like Loki के strong होने के पीछे उसका devil fruit तो है ही लेकिन उससे पहले उसने अपने father को हराया था तो यहाँ पर उसकी हाँ की भी काफ़ीदा strong हो सकती है और जब chapter के ending में Loki Loki के पास में जाता है और उसको पूछता है की भाई तु है कौन जहाँ पर Loki बोलता है की मैं sun god हूँ जो की इस वाले world को destroy करने वाला है यहाँ पर मुझे यह बात थोड़ी सी अजीब लग रही है की भाई लोला ने Loki को reject कर दिया इसलिए भाई अपना Loki जो है वो पूरे के पूरे world को destroy करने की पीछे लग चुका है और जैसा है की आपको पता है की अलवाफ के अंदर जो giant है वो sun god को काफी जदा मानते है और अलवाफ के अंदर sun god की पूजा करी जाती है तो यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है की लोकी को ऐसा लगता है की वो legendary devil fruit मिलने के बाद में अभी वो काफ जदा powerful हो चुका है लाइको sun god से भी काफ जदा powerful हो चुका है और इसलिए वो यहाँ पर अपने आपको यह sun god बोल रहा हो और अभी यहाँ पर लूफी और लोकी की मुलाकात होई चुके तो यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है की अपना लूफी जो है वो भाई यहाँ आपर लोकी को free कर देगा और उसके पीछे लूफी का reason हो सकता है की उसको लोकी के साथ में fight करनी रहेगी यहाँ आपर ऐसा भी हो सकता है की लोकी के पास में जो devil fruit है उसकी powers का यूज करके और लूफी को कैसे दे कैसे trick करके अपने आपको free चुडवा ले अगर आपने मार्वल के movie वाला लोकी देखा है या आपने god of और रैग्नरॉफ वाला लोकी देखा है या मेभी आपने नौर्स माइथालोजी को थोड़ा बहुत पड़ा होगा तो आपको पता है होगा की भाई लोकी के पास में इसी trick करने वाली powers रहती है मेभी यापर उसका जो devil fruit रहने वाला है उसकी powers भी एसी trick वाली रहने वाली है जहापर लोकी लोगों के दिमाग के साथ में खेल के या उन लोक को एकी time loop के अंदर घुमाते रह सकता है क्योंकि यापर नौर्स माइथालोजी वाले लोकी को तो trickster बोलाई जाता है और उसी लोकी से inspire होके यहापर ओडा सेंसे ने भी one piece वाले लोकी को इसी type की devil fruit वाली powers दी रहेगी और यहापर लोकी बोली रहा है कि उसको world को end करना है तो भाई उसके पास वाली powers भी काफ जदा तगडी रहेगी मेभी यहापर ऐसा हो सकता है कि लोकी लूफी की जगा लेकि red line को destroy कर दे और उसी की वज़से fishman island भी destroy हो जाएं तो यहापर आपको क्या लगता है कि one piece वाले लोकी की powers क्या रहने वाली है क्या वो reality के अंदर इतने जदा strong रहेगा या वो एसी bluff कर रहा है अब इतने सारे सवाल तो मेरे दिमाग में भी आ रहे हैं लेकिन उनके answer तो हमको पसंद आ गया होगा तो जाते जाते इस वाले वीडियो को लाइक करके चैनल को भी subscribe करके जाना तो चलो guys आज के इस वीडियो के लिए बस इतना ही में मिलता हूँ आपको वागए आने वाले किसी वीडियो के अंदर तब तक के लिए इस आयो ना रहा